कैसा बना रुचि?
बहुत टेस्टी है।
हाँ सही में।
बहुत।
खीर कैसा बना?
बहुत टेस्टी।
हम्म। Thank you.
Perfect है चीनी।
परफेक्ट है।
D Arti kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज मेरी छोटी बहन और छोटा भाई आया है तो उन दोनों के लिए मैं उनका फेवरेट recipe बनाऊंगी lunch में। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। ये है गोविंद भोग चावल और मेरा जो खीर बनाने का मेज़रमेंट होती है, मैं दो केजी दूध में दो मुट्ठी चावल लेती हूँ। इससे क्या होती है, खीर काफ़ी टेस्टी बनती है। पाँच मिनट हो चुकी है कंटिन्यू चलाते हुए खीर को। देखिए मेरी खीर रेडी होने वाली ही है तो इसमें अब मैं अभी फ्लेम को मैं लो कर दी हूँ। इसमें मेरे पास जो ड्राई फ्रूट था उसको मैं डालकर सभी ड्राई फ्रूट को अच्छे से मिला लूँगी खीर में। अब इसमें मैं 200 ग्राम चीनी डाली हूँ, आप कम बेसी कर सकती हैं अपने अकॉर्डिंग। इसमें मैं तीन इलायची डाल दी हूँ। इलायची कूट के डालने से खीर का जो फ्लेवर काफ़ी अच्छा हो जाता है। ये खीर मेरी रेडी हो चुकी है, इसको साइड में करके ढक के रख दूँगी। जब तक मेरी कढ़ाई गर्म हो रही है, मैं पाँच प्याज ले ली, सभी को बड़े-बड़े पीसेस में काट लूँगी कुछ इस तरह। और मैं आज बनाने जा रही हूँ lunch में matar paneer की सब्ज़ी, वो दोनों का फेवरेट है। मेरी कढ़ाई गर्म हो चुकी है तो इसमें मैं सरसों का तेल डाल दी। और हमारे घर में सरसों बहुत ज़्यादा, सॉरी, सरसों का तेल यूज़ होता है क्योंकि हमारे यहाँ सरसों बहुत ज़्यादा होती है। ये है एक के जी पनीर, इसको बड़े-बड़े पीसेस में काट ली हूँ और इसको सेमी फ्राई कर लूँगी। सेमी फ्राई करने से क्या होती है कि जो आपकी पनीर है वो हार्ड नहीं होती है, वो सॉफ्ट होती है। इस तरह सभी को निकाल ली। और ये हरा मटर अभी ठंड की मौसम है तो आसानी से मार्केट में मिल जाती है और हम अपने किचन गार्डन में भी लगाए हैं, पर ये अभी हुआ नहीं है तो ये मार्केट से मैं मंगवाई हूँ। और फिर मैं मटर को भी सेमी फ्राई करने के बाद तेल डाली, तेल गरम हो चुका है, इसमें पाँच तेज़पत्ता डाली, ये हमारे किचन गार्डन की है। और प्याज और पाँच टमाटर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच काली मिर्च, दस हर लाल मिर्च, तीन इंच अदरक, दो पुट लहसुन। आप चाहे तो हरी मिर्च भी यहाँ डाल सकती हैं, पर उसे तीखा ज़्यादा पसंद है तो मैं यहाँ लाल मिर्च ऐड की हूँ। सभी टमाटर प्याज ठंडा हो चुका है तो इसे मैं अच्छे से फाइंड पेस्ट बना लूँगी कुछ इस तरह। देखिए अब मेरा दोबारा कढ़ाई रखी और कढ़ाई में मैं सरसों का तेल डाल दी। इसे मैं थोड़ा गरम कर लूँगी।
तेल गरम हो चुकी है तो इसमें फ़ोरन के लिए दो लाल मिर्च और आधा चम्मच जीरा डाल दी। जो मसाला मैं पीस कर रखी थी सभी को डालकर कंटिन्यू चला चला लूँगी इस तरह। देखिए, और इसमें मैं एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूँगी। देखिए मेरे मसाले का जो कलर है, कितनी अच्छी कलर आई हुई है। तो इस तरह मैं पाँच मिनट तक सभी को पका लूँगी। पाँच मिनट के बाद देखिए मेरे मसाले अच्छे से सभी फ्राई हो चुकी है और देखिए कढ़ाई में तेल भी मेरे मसाले छोड़ने लगे हैं, आप देख सकती हैं। तो जो मैं फ्राई करके मटर और पनीर रखी थी उसको डालकर मैं दो मिनट और इसे चला लूँगी। सभी मसाले अच्छे से जब तक मिल ना जाए कुछ इस तरह। और देखिए मेरी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लग रही है देखने में। अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दी और दो चुटकी चीनी डाल दी। आप चीनी इस इसमें स्किप भी कर सकती हैं। और गरम मसाला एक चम्मच डाल दी। इसको दो मिनट तक और इसे चलाकर फ्राई कर लूँगी। देखिए मेरी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है तो इसमें मैं मेरे किचन गार्डन का धनिया का पत्ता डाल दी। ऑर्गेनिक धनिया का पत्ता आप डालेंगी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसमें मैं बॉयल पानी डाल दी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकती हैं। और इसे मैं ढककर दो तीन मिनट तक और पका लूँगी। फिर अब मैं बना लेती हूँ खीरे की रायता। बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत जल्दी बन जाती है कम टाइमों में, कम टाइम में। और ये देखिए सभी को मैं कद्दूकस कर ली। अब मैं सब्ज़ी को एक बार फिर से चेक कर ले रही हूँ। देखिए मेरी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनी है और इसे मैं चलाकर इसका फ्लेम बंद करके साइड कर देती हूँ। आप भी इस तरह अपने घर में सब्ज़ी बना सकती हैं। ये है दही, एक केजी दही है, मेरा आधा केजी खीरा था, इसको मैं अच्छे से पानी को निकाल दी हूँ। आप पानी निकाल देने से क्या होता है कि खीरे, दही जो है आपकी पतली नहीं होती है। ये भुना हुआ मसाला है, जीरा, धनिया और लाल मिर्च, सभी को भूनकर मैं पीस ली थी। ये अजवाइन मंगरेला आधा चम्मच, स्वाद अनुसार नमक और मैं चार चम्मच इसमें चीनी डाल दी हूँ। चीनी डालने से रायता बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनती है। और मैं एक चम्मच इसमें सरसों का तेल डाल के सभी को अच्छे से मिला। देखिए मेरी रायता रेडी हो चुकी है। अब मैं पूड़ी बना लेती हूँ।
और किसके किसके साथ ऐसा होता है कि उनके घर मायके के लोग आते हैं तो ऐसा लगता है कि क्या उनको मैं बना के कम टाइम में खिला दूँ। और जो मेरी बहन भाई है वो दो तीन घंटे के लिए ही आते हैं तो मैं सोचती हूँ दो तीन घंटे में उनका फेवरेट चाहे जो भी मुझे पसंद है उनको क्या बनाकर जल्दी जल्दी खिला दूँ। तो इस तरह मैं lunch उनके लिए बनाई थी। उन दोनों को बहुत मेरा lunch पसंद आया और इस तरह मैं सभी पूड़ी को तल लूँगी। और मैं जो पूड़ी बनाती हूँ उसमें कोई मोयम नहीं डालती हूँ। नॉर्मल जैसे मैं रोटी बनाती हूँ उसी का पूड़ियाँ बनाती हूँ। काफ़ी अच्छी बनती है। और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like and subscribe. Thank you watching my videos.